Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं संगीता, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा विद बेल आइकन, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं संगीता और फ्रेंड्स मैं आज अंगूर से एक ऐसी recipe तैयार करूंगी जो सबको बहुत ही पसंद आएगी, सबके बहुत काम की होगी और सभी लोग मार्केट से अपने घरों में रखते हैं, यूज़ करते हैं बहुत ही महंगे दामों में। तो कम दाम में, कम मेहनत में हम आज घर पर तैयार करेंगे। तो जो ख़राब और पिलपिले से जो अंगूर हैं उसे हम अलग कर लेंगे और जो टाइट वाले अच्छे अंगूर हैं उसे हम निकालेंगे। इस recipe में अच्छे वाले अंगूर हमें चाहिए। तो 1 kg अंगूर लिया है और सभी को मैं इसे अलग करके ख़राब पीसेस को अलग कर दूंगी, जो भी ख़राब हैं उसे हटा देंगे और अच्छे वाले अंगूर लेके अब इन अंगूर को हम वॉश कर लेंगे अच्छे से। जो बाज़ार की धूल मिट्टी गंदी है, गंदगी होती है, वो हम साफ़ कर लेंगे। अब इसे हम उबालेंगे नहीं, इडली स्टैंड में मैंने स्टीम किया है। तो सारे खानों में थोड़े-थोड़े से अंगूर को भर लेंगे। और फ्रेंड्स आप देखिए बहुत ही आसानी से आप आसानी से घर पे किशमिश तैयार कर सकते हैं। तो मार्केट से 400-500 रुपये किलो हम क्यों लें, ये बहुत ही आसानी से बन जाएगी और आप इसे ज़रूर बनाएंगे। इस recipe को आप पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए सारे को मैंने इडली स्टैंड में भर लिया है। अब एक पतीले में पानी लिया है, आपके पास इडली स्टैंड हो तो उसमें भी आप बना सकते हैं और पानी टच ना हो इसलिए मैंने एक स्टैंड को लगा दिया है। अब ये दूसरा तरीका है, जो थाली होती है छन्नी वाली, उसमें भी आप स्टीम कर सकते हैं। अगर आपके पास ये हो तो कढ़ाई में पानी डालकर ये इसमें आप स्टीम कर सकते हैं। दोनों ही तरीके हैं। तो ये देखिए दोनों तरीके से मैं बना रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ। अब ये हमें बस 5 मिनट तक स्टीम करना है, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे आप। इससे ज़्यादा करेंगे तो अंगूर है ख़राब हो जाएंगे। तो तब तक बाकी की तैयारियां आप कर लीजिए, थाली और बर्तन जो भी जिस बर्तन में आपको सुखाना है या पन्नी किसी पे भी आपको सुखाना है, वो सभी चीज़ें आप तैयार कर लीजिए फटाफट, क्योंकि बस 5 मिनट में ये तैयार हो जाती है हमारी किशमिश। तो ये देखिए एक हल्के से श्रिंक हो गया है, सिकुड़न सी आ गई है और कहीं कहीं पे दरारें फट फट रही हैं, ऐसे हल्की सी लग रही है। तो तैयार है हमारा किशमिश सूखने के लिए। तो एक कपड़ा ले लिया है मैंने ट्रे में, कपड़ा आप ज़रूर रखें, मैं आपको दिखाऊंगी बिना कपड़े के कैसे तैयार होती है। वो क्या है, बिना कपड़े के बाद चिपक जाएगी, तो वो भी मैं दिखाऊंगी आपको। तो थाली या ट्रे में आप कपड़ा ज़रूर रखें, पन्नी पे भी आप रख रहे हैं तो उस पर एक कपड़ा पतला सा सूती सा आप कपड़ा बिछा लें, कोई भी कलर का हो चलेगा। तो ये देखिए सबको आप अलग-अलग रखें, नहीं तो ये अंगूर चिपक जाएंगे। और मेरे पास धूप है, छत है, मैं कुछ भी सुखा सकती हूँ, छत पे काफ़ी तेज़ धूप है। तो इस तरीके से आप ढक कर सुखाएं ताकि धूल मिट्टी कुछ भी ना आए इस पे।
तो मैंने और भी थालियाँ सब डाल दी हैं सूखने के लिए। तो एक दिन सुखाया मैंने, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसा हो गया है। ये देखिए काफ़ी हद तक ये सूख गए हैं, फिर भी हल्की सी कसर रह गई है, तो एक दिन मुझे और सुखाना पड़ेगा। ये देखिए हल्की सी कसर रह गई है, बस ये लगभग तैयार ही है। तो मैं दूसरे दिन भी इसे सुखाऊंगी। अभी रात में मैं इसे फ़ैन के नीचे रखूंगी। तो अगर आपके पास धूप नहीं हो तो आप फ़ैन में भी सुखा सकते हैं। फ़ैन में हो सकता है आपको तीन से चार दिन लग जाए। यहाँ मेरे पास छत है तो कड़क धूप लग रही है, तो बिल्कुल डेढ़ दिन में मेरे किशमिश तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज ये किशमिश की recipe आपको अच्छी लगी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, एक कमेंट करें, क्योंकि आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.